जय हिंद बच्चों, apna School Online चैनल में आपका स्वागत है। आज हम class8th में science सब्जेक्ट में चैप्टर रीड करेंगे 13। चैप्टर है हमारा synthetic fibres And Plastics. तो देखिए जो man made fibres and plastics है उसके बारे में हम स्टडी करेंगे इस चैप्टर में। तो देखिए प्रीवियस क्लासेस में हमने पढ़ा था कि fibres के बारे में, कौन से fibres, jute, cotton, wool and silk. तो देखिए इन fibres को हम plant fibres and animal fibres कहते हैं, डिपेंडिंग ऑन किसके डिपेंड करेगा कि इनका सोर्स क्या है, जहाँ से जो ऑब्टेन होता है। तो देखिए ये जूट है, कॉटन है, ये प्लांट से प्रोड्यूस होता है तो इनको हम प्लांट fibres कहते हैं। लेकिन जो वूल है ये एनिमल से होता है, शीप से, सिल्क हमारा सिल्क मो, सिल्क मॉथ से मिलता है, इसलिए इनको हम, हम एनिमल fibres कहते हैं। तो देखिए कलेक्टिवली इकट्ठा हम fibres को, जूट, वूल, सिल्क को जो कि ऑब्टेन होता है क्योंकि ने, नेचर से मिलता है, क्योंकि प्लांट्स भी नेचर का पार्ट हैं और हमारे एनिमल्स भी, सिल्क मोथ भी नेचर का पार्ट है, तो हम कंबाइंडली इनको क्या कहते हैं, नेचुरल fibres, क्योंकि नेचर से मिलते हैं, ये नेचर के ही एनिमल्स हैं, नेचर के ही हमारे ये प्लांट्स हैं। तो देखिए सभी के सभी जो नेचुरल fibres हैं इनका यूज़ होता है हमारा क्लॉथ बनाने के लिए, कपड़ा बनाने के लिए। और जो fibres हैं बहुत ज़्यादा लार्ज वैरायटी में हमारे और भी कामों में, हाउस होल्ड आइटम्स में, जैसे रोप्स में, कारपेट्स में और कई तरह के आर्टिकल्स जो कि डेली यूज़ में होते हैं उनमें इनका यूज़ होता है बनाने के उनको। तो देखिए जैसे कि डिमांड इन fibres की, फैब्रिक्स की बहुत ज़्यादा है, कपड़े की डिमांड बहुत ज़्यादा है, हाउस होल्ड आइटम्स की बहुत डिमांड है, रोप्स की, कारपेट्स की, तो इसलिए देखिए ये डिमांड हमारी नेचुरल fibre से मीट नहीं हो सकती। इसलिए इस इंक्रीजिंग डिमांड को फुलफिल करने के लिए जो हमारे वैज्ञानिक थे, साइंटिस्ट थे, उन्होंने नया डेवलप किया है fibre जिसको कहते हैं आर्टिफिशियल fibre, जो नकली fibre है, नेचुरल नहीं है, ने-, नेचुरल प्लांट्स और एनिमल से नहीं मिलता। तो इसको हम synthetic fibre भी कह सकते हैं और इसको हम मैन मेड fibre भी कह सकते हैं। तो ये बात करते हैं हम जो हमारा चैप्टर का टॉपिक है synthetic fibres And Plastics. तो पहले बात करते हैं synthetic fibre के बारे में। तो देखिए एक एग्जांपल देते हैं आपको। आपने नेकलेस देखा होगा गले में डालने वाला, उसमें देखिए बीड्स होते हैं, मणके से होते हैं जो एक रस्सी से बंधे होते हैं, जिसके कारण नेकलेस जो है पूरा पूरा बना होता है। सिमिलरली आपने ट्रेन देखी होगी, ट्रेन में क्या उसके आगे पीछे वैगन्स होते हैं जो कि लिंक किए होते हैं ताकि ट्रेन जैसे जैसे चलेगी वैसे वैगन्स चलेंगे। तो देखिए इस तरह हमने क्या पढ़ा कि ये लॉन्ग चैन है थिंग्स की, चाहे वो बीड्स की है, मणकों की है माला में, चाहे वो ट्रेन के वैगन्स हैं। तो इससे क्या है, जो हमारा ने-, अपना हमारा जो, अ, अब नेचुरल fibre है वो सिंपल मॉलिक्यूल्स का बना हुआ है। जो नेचुरल fibre मीन्स प्लांट से मिलता है, जहाँ हमें एनिमल से मिलता है, वो ने-, क्या है, सिंपल मॉलिक्यूल्स का बना हुआ है, जिसको कहते हैं मोनोमर्स।
तो देखिए ये मोनोमर्स जब ज्वाइन हो जाते हैं ट्रेन की तरह, मनकों की तरह, तो क्या है, जैसे नेकलेस बना था, ट्रेन की बड़ी लंबी सी लाइन बनी थी, उसी तरह क्या है एक लंबी सी चैन बनाते हैं जिसको हम कहते हैं पॉलीमर। तो जो synthetic fibre है वो एक चैन है छोटे-छोटे मोनोमर्स की। तो देखिए मैं रिपीट कर रहा हूँ, जो जी हमारे छोटे-छोटे पार्ट्स हैं fibre के, इनको मोनोमर्स कहते हैं। सिंपल है, मीन सबसे छोटे पार्ट को मोनोमर्स, मॉलिक्यूल्स कहते हैं। तो ये मॉलिक्यूल्स को क्या कहते हैं, मोनोमर्स। तो जैसे ये मॉलिक्यूल्स को हम लिंक कर देते हैं, एक चैन बना लेते हैं, तो देखिए ये पॉलीमर हो गया। एक से एक को कहते थे मोनोमर, और एक से ज़्यादा है तो उनको कह दिया, एक थे तो मोनोमर, ज़्यादा हो गए तो पॉलीमर। पॉली मीन्स बहु, पॉली मीन्स ज़्यादा। तो देखिए synthetic fibre क्या है, एक चैन है छोटी छोटी यूनिट्स की, किसकी, जो छोटी यूनिट स्मॉलेस्ट क्या थी, मोनोमर्स की, जो कि एक दूसरे से ज्वाइन किए गए हैं। तो देखिए जो प्रोसेस के द्वारा ये ज्वाइन किए जाते हैं, छोटे छोटे मोनोमर्स हैं, इनको ज्वाइन करके पॉलीमर बनाया जाता है, इस प्रोसेस को कहते हैं हम पॉलीमराइजेशन। तो देखिए मैन मेड जो पॉलीमर्स हैं वो डेवलप किए गए थे हमारे, जो हमारी increasing day, day to day needs हमारी बढ़ती जा रही है सिविलाइजेशन की, उसको मीट करने के लिए हमें synthetic fibres बनाने पड़े थे। तो देखिए डू you know में है इसमें, in addition to the natural and synthetic polymers, इसके अलावा भी हमारे एक और कैटेगरी है पॉलीमर्स की, वो है सेमी synthetic. देखिए एक तो है नेचुरल जिसमें सारी चीज़ नेचुरल है, एक है synthetic, सारी चीज़ें नेचुरल नहीं है, मैन मेड है, नकली है, केमिकल्स हैं। तो दोनों को कंबाइन करते तो क्या बन गया, semi synthetic. Semi synthetic means कुछ नेचुरल पार्ट है और कुछ synthetic पार्ट है, केमिकल्स को यूज़ करके। तो एग्जांपल के तौर पे बात करें तो वल्कनाइज्ड रबड़ जो कि हमारे गाड़ियों के टायर में यूज़ होती है, उसमें देखिए जो प्रो-, जो प्योर रबड़ होती है नेचुरल, वो काफ़ी सॉफ्ट होती है। तो इतनी सॉफ्ट रबड़ काम नहीं कर सकती, तो उसको, उसको क्या करते हैं, उसमें मोल्ट, उसमें मॉल्टन सल्फर ऐड कर देते हैं मॉल्टन रबड़ में। तो देखिए सल्फर क्या है, एक अपना, अ, नॉन, अ, नेचुरल थिंग है, तो दोनों को मिला के तो क्या बन गया हमारा सेमी synthetic. तो बात करते हैं synthetic की ही, तो डिफरेंट synthetic fibres की बात करते हैं। तो फर्स्ट है इसमें रेयॉन और आर्टिफिशियल सिल्क। तो देखिए silk, silk mean artificial silk का मतलब क्या है, ये सिल्क जैसा दिखता है जो कि हमारा सिल्क मोथ से मिलता है, लेकिन आर्टिफिशियल क्यों है, क्योंकि हमने इसको सिल्क मोथ से लिया ही नहीं, हमने नकली बनाया है ये सेम टू सेम। तो देखिए हमने क्लास सेवन्थ में पढ़ा था सिल्क fibre के बारे में, जो कि सिल्क वॉर्म से मिलता है। एक कीड़ा होता है जो सिल्क वॉर्म का, जहाँ वो बनाता है इसको। तो मेनली इसको डिस्कवर किया था चाइना वालों ने। ये फैब्रिक जो सिल्क fibre से मिलता है ये बहुत ज़्यादा कॉस्टली होता है और उसका जो टेक्सचर होता है बहुत ब्यूटीफुल होता है। तो मीन जो कप-, कपड़ा जो बनता है इस fibre से, सिल्क से, बहुत बढ़िया होता है। तो देखिए बाद में अटैम्प्ट्स क्या की गई कि आर्टिफिशियल सिल्क बनाया जाए, क्योंकि नेचुरल सिल्क बहुत कम मिलता था। तो देखिए नाइनटीन्थ जो सेंचुरी थी उसके एंड तक साइंटिस्टों ने क्या किया, सक्सेस पाली इस अटैम्प्ट में, इस कोशिश में। तो एक fibre बनाया गया जिसकी प्रॉपर्टीज़ क्या थी, बिल्कुल सिल्क जैसी थी।
कैसे बनाया गया उसमें देखिए वुड पल्प जो होती है, लकड़ी का पल्प, लकड़ी को छोटे छोटे टुकड़ों में बांट के पानी में गाल कर जब वो बनता है उसको पल्प कहते हैं। वुड के पल्प को केमिकल ट्रीटमेंट से उन्होंने एक fibre बनाया जिसको कहते हैं रेयॉन और आर्टिफिशियल सिल्क। तो देखिए अपना सिल्क बहुत क्या करता था, पत्ते खाकर fibre बनाता था। अब हमने क्या किया, लकड़ी का बना दिया साइंटिस्टों ने, तो इसको कहते हैं इसलिए आर्टिफिशियल सिल्क और रेयॉन। तो देखिए जो रॉ मटेरियल है इसमें वो प्रिपरेशन में देखिए वुड का सेलुलोज है जिससे कि नेचुरल fibre बनता था, जो कि नेचुरल fibre एक तरह का। तो इस नेचुरल fibre को हमने ऑब्टेन कर लिया इससे सिल्क लाइक fibre, जिसको कहते हैं आर्टिफिशियल सिल्क। तो इसको हम ये भी कह सकते हैं कि ये रीजनरेटेड fibre है जिसको दोबारा से रीजनरेटेड किया है। तो रेयॉन को हम कम्प्लीटली आर्टिफिशियल fibre नहीं कह सकते क्योंकि जो इसका रॉ मटेरियल है वो नेचुरल fibre भी है। मीन जिसमें कॉम्बिनेशन है, नेचुरल भी है वुड का और आर्टिफिशियल मीन जिसमें हम केमिकल्स भी डाल रखे हैं। तो ये सेमी synthetic हुआ। तो बात करते हैं इसके यूजेज की कि यूज़ क्या है इसका। तो देखिए यूज़ की बात करें तो देखिए ये इंटीमेट वैसी ही फीलिंग देगा, वैसे ही टेक्सचर देगा देखने में जैसा सिल्क देता है, वूल देता है, कॉटन देता है, लाइनर देता है। तो इसलिए ये मिक्स कर देते हैं कॉटन के साथ बेडशीट्स बनाने के लिए, इसको वूल के साथ मिक्स कर देंगे तो जिससे कारपेट्स बन जाएंगे। तो जो रेयॉन फैब्रिक्स हैं वो स्मूथ हैं, कूल हैं, ठंडे होते हैं, कंफर्टेबल होते हैं। रेयॉन को हम इजीली डाई मीन कई रंगों में उसको रंग सकते हैं, कई तरह के रंग इस पर चढ़ जाते हैं आराम से। तो ये सूटेबल है बियर करने के लिए समर्स में, क्योंकि कूल होते हैं, क्योंकि ये एब्जॉर्ब करते हैं स्वेट मीन हमारा पसीना एब्जॉर्ब कर लेते हैं। इनसे हमारे अपैरल्स जैसे कि dresses, jackets, linings, suits, hats बनते हैं। इसका बहुत ज़्यादा यूज़ होता है इंडस्ट्री में सर्जिकल प्रोडक्ट्स के लिए और टायर के कॉर्ड्स के लिए। टायर कॉर्ड्स होते हैं, टायर के ऊपर होते हैं कॉर्ड से, उनके लिए इसका बहुत यूज़ होता है। तो इसमें do you know में देखिए जो रेयॉन है इसको अदर नेम क्या है, विस्कोस रेयॉन भी कहते हैं इसको, एंड आर्ट सिल्क भी कहते हैं टेक्सटाइल इंडस्ट्री में। अब बात करते हैं देखिए नायलॉन की। तो देखिए नायलॉन जो है इसका पहले बता दें, डू you know से आपको थोड़ा क्लियर हो जाएगा कि नायलॉन का नाम था वो न्यूयॉर्क के यूएसए और लंदन के ग्रेट ब्रिटेन से बना है। तो देखिए न्यूयॉर्क का एन वाई ले लिया, एन और वाई, और लंदन का एल ओ एन ले लिया, तो नाइलॉन बन गया। तो देखिए दोनों कंट्रीज़ का जो था फर्स्ट अक्षर ले लिया, ये देखिए न्यूयॉर्क का एन और वाई ले लिया और लंदन का एल एल ओ एन ले लिया, तो इससे क्या हो गया, नाइलॉन बन गया। तो ये नाइलॉन क्या है, दो प्रोडक्ट्स का बनाया हुआ एक प्रोडक्ट है। तो ये ट्रूली आर्टिफिशियल है, मैनमेड है। इसमें देखिए कुछ भी चीज़ ऐसी नहीं जो नेचुरल है, जिस तरह की अपने सिल्क आर्टिफिशियल सिल्क में था। तो ये क्या है, इसको जो क्या कहते हैं, अब इसका जो कोई भी मटेरियल हमारा रॉ मटेरियल जो है नेचुरल नहीं है, ये फर्स्ट फुली synthetic fibre है जिसमें पूरा का पूरा जो मटेरियल है केमिकली से है, केमिकली बनाए हुए हैं, इसमें कोई भी नेचुरल प्रोडक्ट नहीं है। तो नाइलॉन को हम वंडर पॉलीमर भी कहते हैं, अद्भुत पॉलीमर, क्योंकि इसकी विशेषता ही ऐसी है। तो बात करते हैं कि इसके यूजेज की। ये हाईली इलास्टिक है, बहुत ज़्यादा इसमें इलास्टिसिटी है, इसको खींच सकते हैं, दोबारा फिर छोड़ेंगे तो दोबारा अपनी रिगेन कर लेगा पोजीशन। इसको कहते हैं इलास्टिक। टेंसाइल मीन्स इसकी टेंसाइल स्ट्रेंथ ज़्यादा है, खिंच पड़ने पे फट फटता नहीं है। ये सिल्क लाइक अपीयरेंस देखने में सिल्क जैसा है। इसके कारपेट्स, सॉक्स और हौजरी का और सामान जो होता है वो बनाया जाता है। कुछ प्रोडक्ट्स दिखा रखी है पिक्चर में। नाइलॉन का यूज जो होता है मिलिट्री की एप्लीकेशंस में, रोप्स वगैरह, पैराशूट वगैरह बनाने में यूज़ होता है। ये बहुत ड्यूरेबल मीन्स बहुत ज़्यादा चलने वाली चीज़ है। ये fibre से क्या है, हम सीट बेल्ट बनाते हैं, टायर के कॉर्ड्स बनाते हैं, क्लॉथ्स बनाते हैं। तो इसके काफ़ी यूजेज हैं नाइलॉन के। तो देखिए नाइलॉन जो है वो कॉमन अपना हाउस होल्ड आर्टिकल है। इससे हम टूथब्रश, टूथ ब्रशेज वगैरह, कॉम्स वगैरह, हुक्स वगैरह भी बनाते हैं। और बात करें एक्स्ट्रा यूज़ की, देखिए ये इससे रोप्स भी बनाई जाती हैं क्लाइंबिंग करने के लिए, और ये फिशिंग के नेट जो होते हैं वो भी इससे बनते हैं। तो इतने यूजेज हैं इसके नाइलॉन के। अब बात करते हैं टेरिलीन की। तो देखिए टेरिलीन क्या है, एक अनदर synthetic fibre है जो क्लॉथ बनाने के काम आता है, कपड़े बनाने के काम आता है। जो नाइलॉन है, टेरिलोन है, ये एक इलास्टिक प्रोडक्ट है, हाईली ड्यूरेबल चलने वाला है। रिंकल रेजिस्टेंस मीन इसमें किसी तरह का बल नहीं पड़ता, इसमें जैसे प्रेस करने की जरूरत नहीं पड़ती, बहुत कम जरूरत पड़ती है। और मॉथ रेजिस्टेंस मीन जिसको कीड़ा कांटा भी नहीं लगता, मीन जैसे होता है ना घरों में कपड़े वगैरह में कीड़े लग जाते हैं, उसको पाड़ देते हैं, उसको खा जाते हैं, ऐसे इसमें कोई डर नहीं होता। तो यूजेज की बात करें टेरिलीन की, तो ये फैब्रिक्स बनाने में काम आता है ज़्यादातर। ये पानी को अब्जॉर्ब नहीं करता, बहुत बहुत स्ट्रॉन्ग होता है, इसलिए इसको बोट बोट्स में, सेलिंग बोट्स में यूज़ करते हैं। रेन कोट्स बनाते हैं इससे, क्योंकि पानी अब्जॉर्ब नहीं करेगा तो पानी आगे पास नहीं कर सकता, जिससे हम जो रेन का पानी हमें टच नहीं करेगा। तो इससे हमारे कन्वेयर की बेल्ट्स बनाने में काम आता है। ये होम फर्निशिंग, फर्निशिंग में होम का सामान बनाने में काम आता है। तो देखिए बात है ड्यूजनो की, जो टेरीबुल, टेरी सिल्क, टेरीकॉट है, ये एग्जाम्पल्स क्या है कि टेरीलीन को हमने किससे बूल से लगा दिया तो बात है टेरीबुल, सिल्क जोड़ दिया तो टेरी सिल्क, कॉटन जोड़ दिया तो टेरी कॉटन बन गया। तो इस तरह से नाम इनके पड़े हुए हैं। आगे बात करते हैं पी टी पेट, जो कि पॉलीथेन टेट्रा फाइले फाइलेट क्या नाम है इसका, प्रॉपर नाम, टेक्निकल नेम, साइंटिफिक नेम। तो देखिए ये कॉमनली क्या है, बोटल्स जो होती हैं अपनी plastic की बाजार में मिलती हैं, बॉक्सेस मिलते हैं, वो सिर्फ इसी से पी टी पेट से बनती है। तो यूजेस की बात करते हैं, ये क्या है, कंटेनर जो पैकिंग के होते हैं फूड आइटम्स को, सॉफ्ट ड्रिंक्स को, जैसे कि कोका कोला की बॉटल है, ये सभी के सभी पेट मटेरियल से बने होते हैं इस plastic से। ये बहुत इंडस्ट्री में अपना से, सेल होता है, जिसमें कि सॉफ्ट ड्रिंक्स में यूज़ होता है, ऑयल्स में, अदर फूड पार्ट आर्टिकल्स में इसका यूज़ होता है। देखिए कुछ पिक्चर दिखा रखी हैं, देखिए फूड आइटम्स की, ये हमारे टेलीफोन से जो मटेरियल है, ये हमारे ये ऑयल के बॉटल कैंस होते हैं, ये देखिए शीशियाँ ऑयल वाली, इन सब में ये यूज़ होता है इसका पेट का। तो देखिए नेक्स्ट यूज़ क्या है इसका कि जो मैग्नेटिक टेप्स होती हैं ऑडियो वीडियो की, उसका जो बॉडी होती है वो भी इसी से बनता है।
तो नेक्स्ट बात करते हैं fibre की, अक्रेलिक fibre. तो देखिए ये synthetic fibres हैं जो बिल्कुल वूल जैसे लगते हैं देखने में। तो जैसे हम स्वेटर्स शावल्स पहनते हैं सर्दियों में, तो हमें मोस्टली हमने क्या देखा होगा कि जो नेचुरल fibre देखने में नेचुरल fibre जैसा है, लेकिन एक्चुअली ये fibre नेचुरल नहीं है, लेकिन synthetic है। देखिए इसकी लुक अपीयरेंस नेचुरल fibre जैसी है, वूल जैसी है। तो यूजेस की बात करते हैं इसकी, तो इसका यूज़ होता है ब्लैंकेट्स बनाने के, कंबल बनाने के लिए, क्योंकि बहुत लाइट होता है और इसमें गर्मी ज़्यादा होती है, जैसे कि वूलन के ब्लैंकेट्स में होती है। वूल जहाँ हमारी शीप से मिलती है तो शी-, शीप जैसे वूल जैसा इसमें वार्मथ होती है। तो इससे आर्टिकल्स क्या आ, जो बनते हैं वो देखिए बहुत ज़्यादा सस्ते पड़ते हैं और ये wide variety of, wide variety of colours में इसकी वैरायटी बहुत है कलर्स की। इसको कई तरह के कलर्स में अपन डाई कर सकते हैं जो कि दूसरे केसेस में नहीं होता। तो बात करते हैं अब एडवांटेजेस की। जो जितने भी हमने ये fibres पढ़े हैं सारे के सारे synthetic fibres हैं। अब बात करते हैं कि इनका बेनिफिट क्या हुआ, इसकी एडवांटेज क्या है सारे के सारे जो भी पढ़े हैं synthetic fibres की। तो पहली बात करें तो देखिए लॉन्ग लास्टिंग, ये सभी की सभी की जो लस्चर है, शाइनिंग है, वो लॉन्ग लास्टिंग है। ये ज़्यादा चलते हैं as compare to natural fibre. Easy to clean, clean करना आसान है, इनको सुखाना जल्दी सूखते हैं, इनमें रिंकल्स नहीं पड़ते जिसके कारण प्रेस कम करनी पड़ती है, आयरनिंग बहुत कम करनी पड़ती है, बड़ी जल्दी आयरन हो जाती है इनको। और ये श्रिंक नहीं करते वॉश करने पर, जैसे कि बाकी नेचुरल fibres सुंगड़ जाते हैं। ये लेस एक्सपेंसिव हैं नेचुरल fibre के कंपेरेटिवली। अब देखिए एक्टिविटी है, एक्टिविटी में क्या है, डिफरेंट पीसेस की बात करिए fibre की, उसको कट करना है सेम साइज़ का, उनको वाटर में डाल देना है, मग्स में डाल देना है, सेम अमाउंट ऑफ वाटर डाल के, तो उसको देखना है भी कौन सा आप फिफ्टीन टाइम मिनट के बाद कितना पानी सोखता है, और उसको सनलाइट में रखेंगे तो देखेंगे कि कितना उसमें जल्दी वो सूखता है, ड्राई अप होता है। तो इस ये एक थोड़ी सी एक्टिविटी है जिससे हमें पता लगेगा कि वाकई जो नेचुरल fibres हैं वो थोड़ा सा टाइम लगाते हैं, लेकिन जो ये आर्टिफिशियल fibre हैं जल्दी जल्दी सूख जाते हैं। नेक्स्ट बात है इसमें देखिए सेकंड एक्टिविटी है, आयरन स्टैंड पे आपने अटैच किया क्लैंप, एक कॉटन का थ्रेड लेंगे पचास एम एम लेंथ का, उसको टाई कर देंगे क्लैंप से, हैंग कर लेंगे फ्रीली। अब एक पैन सस्पेंड कर देंगे फ्री हैंड पे। इसमें देखिए हम पैन में कुछ वेट डालेंगे तो ये टूट जाएगा। तो अब क्या करेंगे हम इसकी टेंसाइल स्ट्रेंथ चेक करने के लिए बाकी जो, अ, थ्रेड्स हैं नाइलॉन के, टेरिकोलॉन के, इनको रिपीट करेंगे तो हम देखें कि जो ने-, जो हमारे synthetic fibres हैं उनके केस में क्या है, जब हम इनको टांग के इनके थ्रेड को कोई वेट टांगेंगे तो ज़्यादा स्टैंड कर सकते हैं वेट को एज़ कंपेयर टू हमारे नेचुरल fibre है जिसका कि हम थ्रेड यूज़ किया था और वेट डालने से जल्दी टूट गए थे। तो बात करते हैं डिसएडवांटेजेस की, नुकसान क्या है synthetic fibres के। तो देखिए इनका लो मेल्टिंग पॉइंट होता है, इनको आग बड़ी जल्दी लगती है। अगर ये बर्न कर जाएँ तो ये स्टिक कर जाते हैं हमारी स्किन के साथ। तो इनको एडवाइस किया जाता है कि synthetic क्लॉथ्स को किचन में कभी नहीं पहनना चाहिए, क्योंकि थोड़ी सी गर्मी मिलने पर ही ये स्किन के साथ चिपक जाते हैं, अगर आग लग जाए तो स्किन में घुस जाते हैं। तो देखिए अनलाइक नेचुरल fibres ये हमारा पसीना वगैरह नहीं ऑब्जॉर्व करते, इसलिए जो क्लॉथ्स synthetic के होते हैं fibres के, ये हमें ज़्यादा अनकंफर्टेबल फील कर, कराते हैं समर्स में और रेनी सीजन में।
और थर्ड इनकी नुकसान क्या है, जो synthetic fibres हैं वो बायोग्रेडेबल नहीं है, बायोडिग्रेडेबल मीन्स ये अपने आप गलेंगे नहीं, अगर इनको आप ऐसे ही फेंक देंगे तो इनसे पॉल्यूशन होगा, ये जगह जगह ऐसे ही पड़े रहेंगे, इनका डिकम्पोजिशन नहीं होती क्योंकि इनमें कोई नेचुरल चीज़ नहीं है। बात करते हैं नेक्स्ट, देखिए synthetic प्लास्टिक्स की। अभी बात की थी fibres की, अब बात करते हैं प्लास्टिक्स की। तो प्लास्टिक्स क्या हैं, ये भी पॉलीमर्स हैं, मीन्स कई मोनोमर्स की बना जोड़ के बनाए गए हैं। तो इनकी जो अरेंजमेंट है, अगर सिंपल अरेंजमेंट है डिफरेंट पॉलीमर्स में, उसके अकॉर्डिंग इनका सेम साइज नहीं है, मीन्स इनकी अरेंजमेंट के अकॉर्डिंग। तो देखिए अगर मोनोमर्स जो है स्ट्रेट लाइन में है, छोटे छोटे ये जो मॉलिक्यूल्स थे ये एक स्ट्रेट लाइन में बाउंड किए गए हैं, तो क्या कहेंगे हम, लीनियर अरेंजमेंट है इनकी। तो इनको जनरली क्या कहेंगे, थर्मोप्लास्टिक्स। अगर ऐसे देखिए मोनोमर्स जो है मॉलिक्यूल्स हैं सिंपल जो ऐसे ऐसे तरह से जोड़े गए हैं आपस में, एक लाइन बनाते हैं वो, तो इनको कहते हैं थर्मोप्लास्टिक्स और इनकी अरेंजमेंट को कहते हैं लीनियर अरेंजमेंट। तो देखिए डू you know है जो फर्स्ट मैन मेड plastic था इन्वेंट किया गया था अलेक्जेंडर पार्कस ने 1862 में, इसलिए उसने नाम लिया था पार्कसाइन plastic इस, इसको। तो नेक्स्ट बात करते हैं इसी thermosetting थर्मो plastic की। तो देखिए कुछ क्या होते हैं प्लास्टिक्स ऐसे होते हैं जिनमें जो मोनोमर्स हैं, मॉलिक्यूल्स हैं, वो इस तरह चैन की शेप में होते हैं। तो इस अरेंजमेंट के कारण इनको कहते हैं thermosetting या क्रॉस लिंक्ड अरेंजमेंट्स। तो देखिए जब ये मॉलिक्यूल्स एक लाइन में, लाइन की फॉर्म में अटैच किए हुए हैं तो उनको कह दिया थर्मोप्लास्टिक्स और अरेंजमेंट क्या है, लीनियर। लेकिन जब ये एक क्रॉस की फॉर्म में बनाए हुए हैं, क्रॉस में, क्रॉस में जुड़े हुए हैं इस तरह से, तो इनको क्या कहते हैं हम, क्रॉस लिंक्ड अरेंजमेंट्स। और इसका नाम, plastic का नाम चेंज हो गया, इसके, इसकी प्रॉपर्टी चेंज होगी, इसका नाम है thermosetting प्लास्टिक्स। तो देखिए बात करते हैं करैक्टरिस्टिक्स की बात करते हैं, पहले इनमें क्या गुण हैं synthetic प्लास्टिक्स में। तो लाइट वेट, ये वेट में काफ़ी लाइट हैं as compare to natural plastic. High tensile strength, इनकी जो टेंसाइल स्ट्रेंथ है, मीन अगर इनको हम आप हैंग कर रहे हैं और इनके साथ वजन डालें तो ये ज़्यादा वजन को बियर कर सकते हैं, इसको कहते हैं टेंसाइल स्ट्रेंथ। तो थ्रेड बना के इनका अगर हम उनसे कोई वेट को टांगेंगे तो अपने नेचुरल fibre के plastic के मुकाबले में ज़्यादा ये वजन को झेल सकते हैं। रेजिस्टेंस टू केमिकल्स, इनका केमिकल्स को रेजिस्टेंस है वो नहीं है, वे ज़्यादा नहीं इनको नुकसान करते, ये इजीली इफेक्ट नहीं होते केमिकल्स से, एसिड से, एल्कलीन से, जो कि नेचुरल आसानी से हो जाते हैं। नेक्स्ट क्या है, नॉन बायोडिग्रेडेबल, जो इनकी लाइफ है वो ज़्यादा है, जो जल्दी से ख़त्म नहीं होते, इनकी लाइफ ज़्यादा है, मीन उनकी नेचुरल वाले हो सकते हैं समय पे टाइम के हिसाब से डीकम्पोज हो जाएँ या ख़त्म हो जाएँ, लेकिन ये नहीं होते। तो लस्चर की बात करें, शाइनिंग की बात करें, कलर की बात करें, इनका जो कलर है वो शाइनिंग ज़्यादा लॉन्ग टर्म तक रहती है, जो टेक्सचर है वैसे का वैसे ही रहता है, नए जैसे लगते हैं, काफ़ी इनकी इस तरह की लाइफ भी ज़्यादा है। तो नॉन कंडक्टर की बात करें, ये पुअर कंडक्टर हैं हीट और इलेक्ट्रिसिटी के।
बाकी देखिए डू you know में है जो टेफ्लॉन है एक ऐसा plastic है जिसमें ऑयल या वाटर नहीं स्टिक करता, इसलिए इसको हम नॉन स्टिक जो कोटिंग के लिए यूज करते हैं कुकवेयर्स में। टेफ्लॉन की कोटिंग होती है, इसको तो हम नॉन स्टिकिंग कुकवेयर्स उसमें यूज़ होता है। नेक्स्ट डू you know है हमारे पास जो synthetic fibres हैं, मैन मेड plastics और fibres कंबाइंड की बात कर रहे हैं, वे कैच कर लेते हैं फायर को बहुत जल्दी, क्योंकि इनमें मेलेनिन नाम का एक plastic होता है जो फ्ले, लेकिन फिर भी तो देखिए synthetic fibres मोस्टली कैच कर लेते हैं उसको अपना फायर को, लेकिन मेलेमाइन एक ऐसा plastic भी है जो फ्लेम रेजिस्टेंस है, इसलिए इसकी कोटिंग क्या है, कहाँ की जाती है, फायरमैन की यूनिफॉर्म्स में। तो मीन्स एक, एक synthetic fibre ऐसा भी है जो फायर का रेजिस्टेंस है, जिसका नाम है मेलेमाइन। इसका याद रखिए नाम मेलेमाइन इसका नाम है, जो फायर रेजिस्टेंस है। नेक्स्ट बात करते हैं टाइप्स ऑफ synthetic fibres की, सॉरी प्लास्टिक्स की। तो जैसे हम डिस्कस किया था, अगर चैन में है इनकी अरेंजमेंट तो इनको थर्मोप्लास्टिक्स, अगर इनकी क्रॉस में है अरेंजमेंट तो इनको कहेंगे thermosetting प्लास्टिक्स। आइए बात करते हैं डिफरेंस का। जो थर्मोप्लास्टिक्स हैं इनमें लीनियर के पेयर में होते हैं मॉलिक्यूल्स, इसलिए इनको thermoplastic कहते हैं, और इनको इजीली हम हीट कर कर दोबारा से किसी और शेप में डाल सकते हैं। मीन्स आज कोई और शेप है इनकी, कल को मान लीजिए जो कबाड़ी के पास चला गया, कबाड़ी से दोबारा फैक्ट्री में चला गया, तो दोबारा से इसकी दोबारा से नई आइटम बन जाएगी, जिस तरह पेपर को रिसाइकिल कर देते हैं। तो इसमें कौन सी एग्जाम्पल है, पॉली, पॉलीएथिन, पॉलीविनाइल क्लोराइड, पीवीसी कहते हैं इसको, नाइलॉन, पॉलीस्ट्रीन, टेरिलीन, ये कुछ वेल नोन एग्जांपल्स हैं थर्मोप्लास्टिक्स की। तो अब बात करते हैं thermosetting प्लास्टिक्स की। सेट जो सेट हो गए, एक बार बना दिए तो सेट हो गए। इसमें क्या है, इनका क्रॉस लिंक्ड होती है अरेंजमेंट मॉलिक्यूल्स की, इसलिए इनको thermosetting प्लास्टिक्स कहते हैं। ये प्लास्टिक्स जो हैं हीट कर कर एक बार डिफॉर्म हो गए, इनको दोबारा से हम मोल्ड नहीं कर सकते। एक बार जैसे बन गए, जैसे टेलीफोन है ये, इसको अगर आप चाहो कि इसको पिघला के दोबारा से इसकी कोई और शेप दे देंगे, नहीं हो सकता। इस कैटल की बात करें, इसको अगर आप मेल्ट करके दोबारा डालना, कुछ किसी शेप में कन्वर्ट करना चाहो, वो नहीं होगा, ये ख़त्म हो जाएगा, जल जाएगा। लेकिन इसी तरह पैराशूट का अगर मटेरियल को हम चाहें कि और किसी शेप में डाल दें, नहीं डलेगा। तो एक बार जो शेप आ गई वो आ गई। तो इसमें बैकलाइट और मेलेमाइन ऐसी एग्जांपल्स हैं जो thermosetting प्लास्टिक्स की है। आपको बताया था बैकलिन जो है हमारे बर्तनों में हैंडल्स के तौर पर यूज़ करते हैं, जहाँ से हम उसको पकड़ते हैं। और मेलेमाइन क्या है, फायर जो ब्रिगेड वाले होते हैं उनकी यूनिफॉर्म में यूज़ होता है, क्योंकि उनका काम फायर से होता है, इनको फायर से रेजिस्टेंस होते हैं। तो बैकलाइट पुअर कंडक्टर था, इसलिए हीट और इलेक्ट्रिसिटी का इसको हम इलेक्ट्रिकल स्विचेज में, हैंडल्स में, कुक, कुकवेयर्स की यूज़ करते हैं। और मेलेमाइन क्या है, रेजिस्टेंस है फायर का, फायर से, फायर के इसको जल्दी से नहीं कर पकड़ती, टॉलरेट करता है ये हीट को काफ़ी हाई तक, टेम्परेचर तक। तो इसका यूज होता है किचन वेयर्स में भी और फैब्रिक्स में भी, जो फायर के रजिस्ट में काम करते हैं, जो जैसे कि यूनिफॉर्म्स हो गई अपनी फायर ब्रिगेड वालों की।
नेक्स्ट बात करते हैं हम प्लास्टिक्स एंड द एनवायरनमेंट. भी प्लास्टिक्स और एनवायरनमेंट का क्या अब इफेक्ट हो रहा है, plastic कैसे हमें नुकसान कर रहा है। तो देखिए हम मार्केट में जाते हैं परचेज करने के लिए डेली नीड आइटम, तो क्या है हम क्या है क्या नहीं करते, हम साथ में कोई कॉटन जूट का कैरी बैग नहीं ले आते। तो इससे क्या है, शॉपकीपर हमें क्या है पॉलीथीन कैरी बैग्स में सामान डाल देता है। ये जो मटेरियल्स हैं काफ़ी सोल्ड होते हैं, जो कि आजकल आज की डेट में कई ऐसे मटेरियल्स हैं जो कि पॉलीथीन्स में, synthetic पॉलीथीन्स में रैप करके बिकते हैं। ये synthetic पॉलीमर्स जो हैं बहुत ज़्यादा अमाउंट में इनके जो करैक्टरिस्टिक्स हैं इसके कारण ये यूज़ होते हैं। तो ये क्या है, रेजिस्टेंस टू हीट हैं, केमिकल्स हैं, एसिड्स हैं, तो इनकी ये इनर्टनेस के कारण ये काफ़ी यूज़फुल हो जाते हैं कई तरह की हमारी आ, कामों में। लेकिन इसका जो नुकसान है वो एनवायरनमेंट पे बहुत ज़्यादा है, प्रॉब्लम्स। तो देखिए इन कैरी बैग्स को, रैपर्स को जब हम फेंक देते हैं कूड़े में तो इनका डिस्पोजल करना बड़ा मुश्किल, मेजर प्रॉब्लम हो जाती है। पूरे वर्ल्ड में इनकी प्रॉब्लम है कि इनको डीकम्पोज करना बहुत मुश्किल है क्योंकि synthetic है। और जो प्लास्टिक्स हैं ये डिकम्पोज नहीं होते नेचुरल वे से, एक्शन ऑफ बैक्टीरिया से मतलब कि। तो जो मटीरियल्स है ये डिकम्पोज नहीं होते इस तरह की नेचुरल प्रोसेस से होते हैं, बाकी मटीरियल बायोडिग्रेडेबल कहते हैं जिसको। तो जो पार्ट्स और स्किन्स है वेजिटेबल्स की, जैसे फ्रूट्स हैं, फूड स्टफ है, कॉटन है, वूल है, ये ऐसी एग्जांपल्स है जो बायोडिग्रेडेबल है, जो अपने आप गल जाते हैं और कन्वर्ट हो जाते हैं सॉइल में। तो ये मटीरियल जो नहीं डिकम्पोज होते, जो नेचुरली लॉन्ग टाइम तक, लॉन्ग समय तक, इनको कहते हैं नॉन बायोडिग्रेडेबल मटीरियल्स। तो जो प्लास्टिक्स क्या है, नॉन बायोडिग्रेडेबल मटीरियल्स हैं। तो इसमें बात करें plastic बैग्स की, तो plastic बकेट्स है, ये एग्जांपल्स हैं नॉन बायोडिग्रेडेबल मटीरियल्स, जो काफ़ी हद तक, काफ़ी लंबे समय तक बायोडिग्रेडेबल मीन्स खत्म नहीं होते, नॉन बायोडिग्रेडेबल इनको कहते हैं। तो बात करते हैं डैमेज की, ये क्या डैमेज ये कर रहे हैं plastic जो वेस्ट है हमारी। तो देखिए plastic के कैरी बैग और अदर आइटम जो है वो हमारे ड्रेनेज सिस्टम में, नालियों में फंस जाते हैं, जिससे हमारा जो पानी का निकासी खत्म हो जाती है, बंद हो जाती है। जो स्ट्रे काउज मीन जो बेचारी गौएँ हैं, जो गायें हैं, जो बाहर बाहर फिरती रहती हैं, गौशालों में नहीं है लेकिन बाहर खुले में रहती हैं, वो क्या है, कोई मान लीजिए आपने कोई पॉलीथीन में चीज़ डाल रखी थी खाने वाली, आपने उसको यूज़ करके फेंक दिया, अब गाय क्या करेगी बेचारी, खा जाएगी फूड को, तो उससे क्या है उसके अंदर चला जाएगा वो रैपर, उसका जो डाइजेस्टिव सिस्टम है उसको क्लो, क्लोज कर देगा वो, और ना ही वो गलेगा वहाँ पे जाके, जिससे उसकी डेथ हो जाती है। तो इससे क्या है, एक एनिमल्स की डेथ भी हो सकती है। जो प्लास्टिक्स हैं वो सेवरल वेज में डिकम्पोज होने में काफ़ी काफ़ी साल लगाते हैं, इसलिए हमारे एनवायरनमेंट को के फ्रेंडली नहीं है और हमारे एनवायरनमेंट में पॉल्यूशन करते हैं, उसको नुकसान करते हैं। ज़मीन पे गिर जाएंगे तो ज़मीन में पौधा नहीं उगने देंगे, एयर का सर्कुलेशन रोक देंगे। प्लास्टिक्स को अगर जलाएंगे तो ये हार्मफुल गैसेज प्रोड्यूस करते हैं, जिससे हमारा जो एनवायरनमेंट है वो पोल्यूटेड होता है। तो हमें कौन सी मेयर्स मीन्स रखनी चाहिए इसकी डैमेज को बच, से बचने के लिए plastic की वेस्ट से? तो देखिए फर्स्ट क्या है, हमें कभी भी plastic रैपर्स को केयरलेसली रोड पे नहीं फेंकना, इसको हमने सिटी सीवरेज सिस्टम में ये फंस सकती हैं, तो इसको हमने क्लॉग, क्लॉगिंग से बचाने के लिए इसको प्रॉपर डिस्पोज करना है, डस्टबिन में रखना है। सेकंड क्या है, जो biodegradable and non biodegradable waste हैं उनको अलग अलग रखना है। मीन्स बायोग्रेडेबल वो है जो फ्रूट्स की पील्स वगैरह हैं, जो नेचर से मिले हुए हैं, एनिमल्स से, प्लांट से, वो गल जाते हैं, लेकिन नॉन बायोग्रेडेबल नहीं गलते, तो इनको अलग रखना है, वेस्ट को दूसरी को अलग रखना है जब भी हमने इसको कूड़ेदान में गिरना है। थर्ड क्या है, हमें ये केयर करनी चाहिए कि हम बैग्स कॉटन के यूट के लेके जाएं मार्केट में जब भी हम शॉपिंग करने जाते हैं, ताकि ये plastic का यूज़ कम हो जाए। और एज ए रिस्पॉन्सिबल सिटीजन हमारा ये फ़र्ज़ बनता है कि हम फोर आर प्रिंसिपल को अपनाएं कि पहले इनका यूज़ है रिड्यूस करें, इनको दोबारा यूज़ कर लो अगर ले भी आए, रिसाइकल इनको हो सके तो रिसाइकल करो, दोबारा से इनकी चीज़ प्रोडक्ट बना के दोबारा यूज़ कर लो, रिकवर इनको दोबारा से जो रिकवर करना है भी इनकी जगह और बढ़िया चीज़ मिल जाए। नेक्स्ट क्या है, हमें नीड है ऐसी हैबिट्स डेवलप करने की जिससे कि हमारा जो एनवायरनमेंट है वो प्रिजर्व हो जाए। Thanks for watching this video. अगर वीडियो अच्छी लगे तो उसको लाइक जरूर कीजिएगा।